मित्रों, लंगड़ा राक्षस कथा का अंतिम भाग है ये। ये बहुत ही ज्ञानवर्धक कथा है। इस story को सुनकर आपको बहुत आनंद आएगा। चलिए देर ना करते हुए कथा को प्रारंभ करते हैं। चित्रा, अब इन सिपाहियों को विदा कर दो। विजय सिंह के इस आदेश के साथ ही वे सिपाही अदृश्य हो गए। बेटे, तुम इस चिड़िया का शक्ति परीक्षण कर ही चुके हो। तुम्हारा पाला विचित्र जादूगर से पड़ेगा। चिड़िया की सहायता से तुम्हें जादुई युद्ध लड़ना है। जाओ, मेरा आशीर्वाद चिड़िया के रूप में समग्र शक्ति भी तुम्हारे साथ है। तुम विजय का डंका बजाते हुए शीघ्र लौटना। गुरु चोटीनाथ ने विजय सिंह से कहा। सवेरा होते ही विजय सिंह ने चिड़िया को अनंग पर्वत चलने का आदेश दिया। आदेश के साथ ही वह आकाश मार्ग से उड़ने लगा। उसके कंधे पर बैठी हुई चित्रा अपने मधुर स्वर में चींची करती हुई अपनी प्रसन्नता व्यक्त कर रही थी। जिस दिन से अदृश्य रूप से लंगड़े देव ने राजा मलय सिंह के दरबार में अपनी बात कही थी, उसी दिन से मलय सिंह मन ही मन कांप रहा था। उसने नायक सहित उन चारों सिपाहियों का प्राण दंड वापस लेकर क्षमादान दे दिया था। वह चाहता था कि किसी प्रकार लंगड़े देव से पाला ना पड़े, किंतु भला लंगड़ा देव कहाँ मानने वाला था। उसने एक दिन मलय सिंह की राजधानी पर हमला कर ही दिया। मलय सिंह ने यह सुना तो उसने भी अपनी सेना तैयार की और युद्ध क्षेत्र में जा डटा। युद्ध का बिगुल बजते ही दोनों ओर की सेनाएं आपस में गुथ गईं। मलय सिंह की सेना कमजोर ना थी। लंगड़े देव की राक्षसी सेना भी उसकी मार के आगे टिक ना सकी। उसके पैर उखड़ने लगे। अपनी विजय होती देख तो मलय सिंह प्रसन्नता से चिल्ला उठा, अब कहाँ हो लंगड़े राक्षस, प्रकट होकर अपनी जादुई लाशों को समेट ले जाओ। हा हा हा। लंगड़े देव ने अपनी कमजोर स्थिति देखी तो जादू की लड़ाई लड़ने का निश्चय किया। अब तक उसकी सेना ही जादुई थी और युद्ध मानवीय नियमों के अनुसार ही लड़ा जा रहा था। पलक झपकते ही मलय सिंह की सारी सेना मैदान से गायब हो गई और लंगड़े देव की सेना के सभी सिपाहियों का रूप बड़ा भयानक हो गया। बहुत से सिपाहियों के तो चार चार हाथ थे, बहुत से बिना हाथों वाले, कुछ लंगड़े थे तो कुछ चार चार टांगे।
मुख ऐसे भयानक कि देखते ही भय से रोंगटे खड़े होने लगे। वह भयंकर सेना हाथी पर सवार मलय सिंह का चारों ओर से घेराव करने लगी। मलय सिंह भौचक्का सा होकर यह देखने लगा। उसकी समझ में कुछ न आ रहा था कि अब किस प्रकार से लड़ाई लड़ी जाए। उसकी इच्छा हुई कि मैदान से भाग जाए, किंतु भागने के लिए लंगड़े देव की सेना ने कोई मार्ग नहीं न छोड़ा था। उसने अपने हाथी की सूंड में एक नुकीले कांटों वाली लोहे की जंजीर दे दी। हाथी अपनी और अपने स्वामी की सुरक्षा के लिए जंजीर को घुमाता हुआ आगे बढ़ने लगा। इस युक्ति से उसे लंगड़े देव की राक्षसी सेना के घेरे से मुक्ति की आशा बंधी, किंतु यह युक्ति भी थोड़ी सी देर ही काम दे सकी। लंगड़े राक्षस के कुछ सिपाही उड़ उड़ कर मलय सिंह पर हमला करने लगे। अब तो मलय सिंह बुरी तरह घबरा गया। उसने लंगड़े राक्षस से सुलह करने में ही अपनी भलाई समझी। उसने चिल्लाकर कहा, लंगड़े राक्षस, मैं जादुई युद्ध नहीं जानता हूँ। लड़ना हो तो मनुष्यों की लड़ाई लड़ो, किंतु मैं तो जादुई युद्ध ही जानता हूँ, जादुई युद्ध ही लड़ूंगा। अदृश्य आवाज गूंजी। तब तो मैं व्यर्थ ही मृत्यु को गले लगाना नहीं चाहता। मैं हार मानता हूँ। इस युद्ध में आप विजयी हुए, मेरी सेना को प्रकट कर दीजिए। मलय सिंह के यों कहते ही उसकी सारी सेना ज्यों की त्यों हो गई। साथ ही लंगड़ा राक्षस और उसका मित्र मुकुंदा भी प्रकट हो गए। लंगड़े राक्षस ने मलय सिंह से कहा, बेटे, तुम बहादुर होने के साथ साथ बुद्धिमान भी हो। अपनी चतुराई से तुमने जन धन का व्यर्थ नाश बचा लिया। तुम विजय सिंह की अधीनता में राज्य संचालन करते हुए आनंद पूर्वक रहो। विजय सिंह भी साहसी और सज्जन है। लंगड़े देव की यह बात सुनकर मलय सिंह ने एक और रहस्य खोला। महाराज, विजय सिंह मेरा सगा भाई है। उसकी वीरता और सूझबूझ का मैं कायल हूं। फिर भी राज्य की सीमा के फेर में हम एक दूसरे के जानी दुश्मन बन बैठे हैं। मैंने अपने जादू द्वारा तुम्हारे बिना बताए ही इस रहस्य को जान लिया था कि तुम और विजय सिंह भाई भाई हो। यद्यपि विजय सिंह ने मुझसे कहा नहीं था, किंतु वह भी तुम्हारा नाश सच्चे मन से नहीं चाहता है। वह तो केवल तुम्हारी बुद्धि में परिवर्तन चाहता है। इसलिए मैंने इस प्रकार की लड़ाई लड़ी है, नहीं तो मुझे इतनी देर के युद्ध की जरूरत क्या थी। मैं एक क्षण में तुम्हें और तुम्हारी सारी सेना को पत्थर की मूर्ति बना सकता था। लंगड़े राक्षस ने कहा, अब तो मैं आपके अधीन हो ही चुका हूं। आप जो भी आज्ञा करेंगे मैं उसे सर आंखों से बजाऊंगा।
मस्तक झुकाकर मलय सिंह बोला, विजय सिंह की प्रजा तुम्हारी प्रजा से अधिक सुखी है और अपने राज्य से संतुष्ट भी। तुम प्रजा के हितों की ओर ध्यान नहीं देते हो, यह अच्छी बात नहीं। मैं विजय सिंह को समझा दूंगा, वह भी तुमसे प्रीति का व्यवहार किया करेगा। तुम भी अपने बड़े भाई का सम्मान करते हुए अपने सद्गुणों का विकास करो। दोनों भाइयों की संगठित शक्ति होने पर तुमसे तुम्हारे सभी शत्रु भी भयभीत रहेंगे। लंगड़े देव ने मलय सिंह को उपदेश दिया। लंगड़े राक्षस की आज्ञा को शिरोधार्य करके मलय सिंह ने विजय सिंह को संधि प्रस्ताव के साथ साथ बहुत सी वस्तुएं उपहार में भेज दी। इस प्रकार बहुत दिनों से चले आ रहे दोनों भाइयों के वैर विरोध को समाप्त कराकर लंगड़ा राक्षस व उसका साथी अदृश्य हो गए। चित्रा की सहायता से अनंग पर्वत पर पहुंचकर विजय सिंह ने सबसे पहले वहां की स्थिति का निरीक्षण परीक्षण किया। घूम घूम कर चारों ओर से दुर्ग की बनावट को देखा और वहां के सैनिकों की संख्या के विषय में जानकारी प्राप्त की। वस्तुतः वहां का जादूगर राजा भारी शक्तिशाली था, किंतु अत्याचारी और क्रूर भी था। इसलिए वहां की प्रजा अब भी अपने पुराने राजा भोपत राय की याद सच्चे मन से करती थी। यह सब जानकारी प्राप्त करके विजय सिंह आगे लड़ाई छेड़ने के बारे में सोचने लगा। उसे शायद लड़ाई छेड़ने की कोई युक्ति सूझ गई थी। उसने चिड़िया को आदेश दिया, चित्रा, मुझे मच्छर बना दो, मैं यहाँ के राजा के भवन में जाकर उससे मुलाकात करना चाहता हूँ। वह तुरंत मच्छर बन गया और भिनभिनाता हुआ राजा धूमा के कमरे में जा पहुंचा। बस फिर क्या था, मच्छर ने अपने स्वभाव के अनुसार सोए हुए राजा के कान में बड़े जोर से काट लिया। राजा धूमा जाग पड़ा। उसने पलंग पर लेटे लेटे ही ऊपर को हाथ किया। उसके हाथ में एक लोहे की मजबूत डिबिया आ गई। उसने डिबिया का ढक्कन खोला। ढक्कन खोलते ही मच्छर बना हुआ विजय सिंह डिबिया की ओर खिंचा चला गया। जैसे ही वह डिबिया में पहुंचा, तैसे ही धूमा ने डिबिया का ढक्कन बंद कर दिया और डिबिया को अपने पलंग के सिरहाने की ओर बने हुए दीवार के आले में रख दिया। इसके बाद वह अट्टहास करता हुआ बोला, मच्छर की औलाद विजय सिंह, देख लिया ना मेरे जादू का कमाल। मुझसे लड़ाई लड़ना हंसी खेल नहीं है। उस भगौड़े भोपत राय की बातों में आकर अपने प्राण क्यों गंवाते हो? उस जादूगर धूमा के ज्ञान पर विजय सिंह को बड़ा आश्चर्य हुआ। वह उसके कैद से छुटकारे का उपाय सोचने लगा।
किंतु कोई उपाय उसके समझ में न आया। हार कर उसने चित्रा को याद किया। चित्रा को याद करते ही वह डिब्बिया उड़ी और बड़े जोरों से धूमा की नाक पर गिरकर खुल गई। मच्छर बने हुए विजय सिंह को अपनी चोंच में दबाकर चित्रा बाहर निकल गई और बिना कहे ही उसे असली रूप में कर दिया। धूमा के डिबिया से मुक्त हो जाने और अपने असली रूप में आ जाने पर विजय सिंह को बड़ी प्रसन्नता हुई। उसे प्रसन्न होता हुआ देखकर चित्रा मनुष्य की वाणी में बोली, राजन, तुम्हें जादू के दाव पेचों का ज्ञान बिल्कुल नहीं है। तुम्हारा पहला पासा ही उल्टा पड़ा है। यदि मैं तुम्हें बचा कर ना लाती तो तुम उस डिबिया रूपी कारागर में ही घुट घुट कर मर जाते। भविष्य में ध्यान रखना, मैं केवल तीन बार ही तुम्हारी रक्षा कर सकती थी। उसमें से तो एक बार कर चुकी, अब दो बार और बचा सकती हूँ। अतः दो बार के बाद खतरा मोल मत लेना। विजय सिंह क्या कहता, बेचारा शर्म से सर झुकाकर चित्रा की बातें सुनता रहा और भविष्य में क्या करे यह बात अपने मन ही मन सोचता रहा। बहुत सोचने विचारने पर भी वह निश्चय ना कर सका कि लड़ाई शुरू कैसे हो। अंततः उसने लंगड़े राक्षस को ही याद किया। लंगड़े राक्षस के स्थान पर उसका मित्र मुकुंदा प्रकट हुआ। आते ही उसने कहा, बेटे विजय सिंह, क्या बात है, घबरा क्यों रहे हो? विजय सिंह ने संक्षेप में सारी कहानी सुनाई। सुनकर मुकुंदा बोला, क्या करूं, श्राप के कारण धूमा के जीवित रहने में यहाँ आधा घंटा से अधिक ठहर नहीं सकता और महाराज भोपतराय धूमा के जीवित रहते इन पर्वतीय प्रदेश में प्रवेश भी नहीं कर सकते, नहीं तो तुम्हें इस झमेले में ना डालते। अब तो तुम्हें इस दुष्ट को ठिकाने लगाओ। वैसे घबराने की कोई बात नहीं, तुम्हारी जादुई शक्तियां धूमा से बढ़कर हैं। महाराज, मुझे भय मृत्यु का भी नहीं है, किंतु युद्ध का प्रारंभ कैसे करूं यह समझ में नहीं आता। मुस्कुराकर विजय सिंह ने कहा। विजय सिंह की बात सुनकर मुकुंदा खिलखिलाकर हंसते हुए बोला, बड़े भोले हो बेटे विजय सिंह, भला लड़ाई छेड़ना भी कोई कठिन काम है। लो, लड़ाई का प्रारंभ तो मैं किया जाता हूं, संभाल तुम लेना। विजय सिंह से यूं कहकर उसने अपने चुल्लू में पानी भरकर कुछ मंत्र पढ़े। मंत्रों के प्रभाव से धूमा का महल कागज की गुड़िया की तरह हिलने लगा। महल को हिलाकर मुकुंदा गायब हो गया। धूमा को यह तो मालूम हो ही गया था कि विजय सिंह उसकी डिबिया में से निकल भागा है। अतः जैसे ही उसने अपने महल को हिलता हुआ देखा तो वह तुरंत समझ गया कि यह सब करामात उसी विजय सिंह की ही है। वह क्रोधित होता हुआ अपने महल से निकला और जहां विजय सिंह खड़ा था वहीं जा पहुंचा।
विजय सिंह उसे देखकर मुस्कुरा उठा। उसके मुस्कुराने से धूमा का क्रोध और भी अधिक बढ़ गया। उसने विजय सिंह के सीने पर जोरदार प्रहार किया। घोसे की मार का विजय सिंह पर तनिक भी प्रभाव नहीं हुआ। उल्टे धूमा के हाथ में ही चोट लग गई। वह पीड़ा से कराह उठा। उसे ऐसा अनुभव हुआ, मानव विजय सिंह के सीने की बजाय उसने फौलाद के यंत्र मानव को घुसा मारा हो। उसने अपने जादू के ज्ञान के द्वारा ध्यान किया तो उसे पता चला कि विजय सिंह के शरीर पर गुरु चोटीनाथ का दिया हुआ सिद्ध कवच है, इसलिए उस पर घूसे के प्रहार का कोई असर नहीं हुआ। अब तो वह चिंतित होकर सोचने लगा, यह कमबख्त विजय सिंह इस सिद्ध कवच के रहते हुए अजय है, मैं इसका कुछ भी नहीं बिगाड़ सकता हूं, अतः किसी युक्ति से इसका सिद्ध कवच इससे लेना होगा। तभी विजय सिंह ने कहा, नीच राक्षस धूमा, क्या सोच विचार कर रहे हो? तुम युद्ध के लिए तैयार हो जाओ, मैं तुम्हारा काल बनकर आया हूं। अब तुम्हारे पापी जीवन का अंत निकट है। धूमा को गाली देने का साहस उसने तब तक के अपने जीवन में गाली नहीं सुनी थी। विजय सिंह से गाली सुनी तो वह क्रोध से पागल हो उठा। चीखते हुए वह बोला, विजय सिंह, चोटीनाथ जादूगर से सिद्ध कवच मिल जाने पर आकाश में मत उड़ो। मेरा नाम धूमा है। धूमा के नाम से संसार भर के जादूगर थर थर कांपते हैं। फिर चोटीनाथ और उसका चेला भोपत राय लंगड़ा तो है ही, किस खेत की मूली है वो मेरे सामने। उन्हें तो मैं जब चाहूं तब मच्छर की तरह मसल सकता हूं। धूमा के मुख से यह सुनकर तो विजय सिंह के होश उड़ गए। वह मन ही मन कांप उठा और सोचने लगा, यह तो अजीब राक्षस है, इसे सारी बातों का पता है, शायद इस पर विजय नहीं पाई जा सकती। विजय सिंह को विचार मगन देखकर धूमा गरजा, विजय सिंह, भले प्रकार सोच विचार कर लो, मैं साधारण युद्ध नहीं करूंगा, बल्कि जादू का भयंकर युद्ध लड़ूंगा। तुम जादू की लड़ाई जानते नहीं होगे, इसलिए अब भी चुपचाप लौट जाओ और उस धूर्त चोटीनाथ को उसका चौगा सौंप दो। विजय सिंह, भले प्रकार सोच विचार कर लो, मैं साधारण युद्ध नहीं करूंगा। धूमा का यह कहना था कि आकाश से उड़ता हुआ एक दीपक आया। दीपक की लौ बड़ी जोरों से जल रही थी। धूमा ने हाथ जोड़कर दीपक को प्रणाम किया। दीपक ने मानवीय भाषा में कहा, धूमा, तुमने श्री चोटीनाथ को दो बार अपशब्द कहे हैं, इससे तुम्हारी जादुई शक्ति क्षीण हो गई। श्री चोटीनाथ जी जादूगर होने के साथ साथ विवेकवान संत भी हैं। ऐसे लोगों का आदर करना चाहिए। सावधान, भविष्य में यदि तुमने श्री चोटीनाथ को अपशब्द कहे तो तुम्हारी सारी जादुई शक्तियां लुप्त हो जाएंगी। मैं भविष्य में ध्यान रखूंगा। सिर झुकाकर दीपक को प्रणाम करते हुए धूमा बोला।
दीपक अदृश्य हो गया। दीपक की बात सुनकर विजय सिंह का साहस भी बढ़ गया। उसने धूमा को ललकारा, ले जादूगर के दुम, सुन लिया ना दीपक का आदेश, अब तो गुरु चोटीनाथ के महत्व को समझेगा। धूमा समझ गया कि अब बिना लड़े काम बनने वाला नहीं। अतः उसने जादू से पत्थर के रोड़ों का मह बरसाना शुरू कर दिया। चित्रा उड़कर सिद्ध कवच में घुस गई और विजय सिंह रक्षा कवच पहने हुए था ही, उस पर रोड़ों की मार का कुछ प्रभाव ना हुआ। वह खड़ा खड़ा मुस्कुराता रहा। सिद्ध कवच का प्रभाव देखकर धूमा सन्न रह गया। विजय सिंह ने सिद्ध कवच के अंदर बैठी हुई चित्रा से कहा, पत्थरों की वर्षा बंद कर दो। वर्षा बंद हो गई। अब धूमा यह भी समझ गया कि विजय सिंह जादू भी जानता है, फिर भी उसे पहली चिंता रक्षा कवच की ही थी। वह कोई युक्ति सोचने के लिए वहां से अदृश्य हो गया। अपने भवन के द्वार पर पहुंचकर वह फिर प्रकट हुआ। उसने आकाश में अपना दाहिना हाथ उठाया। उसके हाथ में गदा आ गई। गदा को उसने अपने हाथ में मजबूती से पकड़कर चारों ओर घुमाया। गदा में से भयंकर आग की लपटें निकलने लगी। सिद्ध कवच से बाहर आकर चित्रा ने धूमा को गदा घुमाते देखा तो विजय सिंह से बोली, यह गदा साधारण नहीं है, इसके मार से सिद्ध कवच कमजोर हो जाएगा। कुछ बचाव का उपाय सोचो। जैसे ही यह गदा मेरे पास आवे तैसे ही मेरे सामने मजबूत दीवार खड़ी कर देना, इस पर गदा की मार व्यर्थ हो जाएगी। विजय सिंह ने चित्रा को आदेश दिया। चित्रा संतुष्ट हो गई। धूमा काफी देर तक गदा को घुमाता रहा। जब गदा का चक्र काफी तेज हो गया तो उसने बड़े जोरों से उस गदा को विजय सिंह की ओर फेंका। छाती के आगे एक मोटी लोहे की दीवार खड़ी हो गई और भयंकर ध्वनि के साथ गदा टुकड़े टुकड़े हो गई। अपनी जादुई गदा का विनाश देखा तो धूमा क्रोध से बौखला उठा। उसने पुनः आकाश की ओर अपना हाथ उठाया। उसके हाथ में धनुष बाण आ गए। विजय सिंह ने चित्रा से कहा, चित्रा, मुझे धूमा के बाणों को काटने वाले धनुष बाण दो। तुरंत उसके हाथ में भी धनुष बाण आ गए। इधर से तो धूमा ने और उधर से विजय सिंह ने साथ साथ ही बाण छोड़े। मार्ग में एक दूसरे से टकराकर बाण नष्ट हो गए। अब धूमा ने तेजी से बाण वर्षा आरंभ कर दी। विजय सिंह ने जल्दी जल्दी बाण चलाना शुरू किया, किंतु धूमा की बराबर तेजी से वह संधान नहीं कर पा रहा था। धूमा के बहुत से बाण उसके शरीर से टकराने लगे, किंतु सिद्ध कवच के कारण वे बाण इस प्रकार निष्फल हो रहे थे जैसे पानी में आग हो जाती है। अपने बाणों का कोई प्रभाव ना देखा तो धूमा चिंतित हो उठा। फिर भी वह सहज ही हार मानने वाला ना था।
उसने अपने जादू के प्रभाव से विजय सिंह के नीचे एक कुआं तैयार कर दिया। विजय सिंह कुएं में गिर गया। कुएं में गिरते ही वह बहने लगा। वह सोचने लगा, कुएं का पानी तो स्थिर हो। वह सोचने लगा, कुएं का पानी तो स्थिर होता है, फिर यह बहाव कैसा? वह कुआं नदी के रूप में बदल चुका था और उस नदी के तेज बहाव में ही विजय सिंह बहा जा रहा था। कुछ देर बहते रहने के बाद उसने अपने हाथ पर चुभन से अनुभव की। उसने देखा चित्रा हाथ पर अपनी चोंच का प्रहार करती हुई चींची कर रही थी। विजय सिंह समझ गया कि चित्रा कुछ कहना चाहती है। वह बोला, चित्रा क्या बात है? इस नदी का अंत एक राक्षसी गुफा में होता है। यदि तुम उस गुफा में बंद हो गए तो मुक्त होना कठिन हो जाएगा। कुछ बचाव का उपाय करिए। चित्रा की बात सुनकर विजय सिंह को यह ध्यान आया कि चित्रा अपने आप कुछ नहीं करती, इसे आदेश देना होता है। यह ध्यान आते ही वह बोला, चित्रा मुझे इस भयंकर नदी के बहाव से निकालिए। विजय सिंह का आदेश पाकर चित्रा फुर्र से उड़ी। उसके उड़ते ही एक देवदूत प्रकट हुआ। उसने पानी में तैरते हुए विजय सिंह को अपने कंधे पर लाद लिया। यह देखकर विजय सिंह आश्चर्यचकित हो उठा कि उस देव कि उस देवदूत पर पानी का कुछ भी प्रभाव नहीं हो रहा था। वह पानी पर इस प्रकार खड़ा हुआ था और चल रहा था, मानो धरती पर चल रहा हो। देवदूत ने विजय सिंह को नदी के किनारे पर लाकर बिठा दिया और हाथ जोड़कर उससे बोला, मेरे योग्य और कोई सेवा हो तो बताइए, मुझे धूमा के किले में पहुंचा दीजिए। राजा विजय सिंह ने देवदूत से कहा। आज्ञा की देर थी। देवदूत ने उसे कंधे पर बिठाकर आकाश मार्ग से उड़ना शुरू कर दिया और थोड़ी सी देर में ही धूमा के सामने ले जाकर खड़ा कर दिया। राजा विजय सिंह ने चित्रा से तलवार की याचना की और तलवार प्राप्त होते ही कड़क कर धूमा से बोला, धूमा, अब तो इस धरा पर कुछ क्षणों का मेहमान है। मैं तुझे यमलोक भेजने पुनः आ गया हूं। सावधान होकर मुझसे युद्ध कर। धूमा मदिरा पान करके नशे में मस्त होता हुआ अपने गले की नरमुंड माला पर हाथ फिरा रहा था। उसे सपने में भी यह आशा ना थी उस जादुई कक्ष से विजय सिंह बच निकला होगा। अपने सामने उसे सही सलामत खड़ा देखकर उसे पसीना आ गया। अब उसने छल से काम लेने का विचार लिया। वह मुस्कुराते हुए बोला, वाह भाई विजय सिंह, तुम वास्तव में अच्छे जादूगर हो और जादुई युद्ध में तुम मुझसे अधिक बलवान साबित हुए हो। इसलिए मैं अपनी हार स्वीकार करके तुम्हारा अभिवादन करता तुम्हारा अभिनंदन करता हूँ। तुम मेरे इस भवन को अपना ही समझकर इसमें आराम कर लो। तुम्हारा हार्दिक स्वागत है।
विजय सिंह ने सोचा, यदि इसके महल में रह लिया जाए तो संभवतः इसके नष्ट करने का तो संभवतः इसे नष्ट करने का कोई सूत्र हाथ लग जाए। इसलिए बोला, मुझे आपका आमंत्रण स्वीकार है। विजय सिंह ने स्वीकृति दे दी तो धूमा ने एक सेवक के साथ उसे अतिथि गृह में भेज दिया और उसके स्वागत का पूरा प्रबंध भी करा दिया। विजय सिंह काफी थक चुका था। वह चाहे शत्रु के घर में ही था, पर फिर भी आराम मिलने से उसे आलस्य आ गया। अपने कमरे के किवाड़ बंद करके वह आराम से सो गया। उसने सिद्ध कवच भी उतार कर खूंटी पर टांग दिया। धूमा के गुप्तचरों ने जब विजय सिंह के निद्रा मग्न होने और रक्षा कवच को उतार कर अलग रख देने की सूचना दी तो वह प्रसन्नता के मारे नाच उठा। वह यही तो चाहता था। कमरे के गुप्त मार्ग से प्रवेश करके उसने रक्षा कवच अपने अधिकार में कर लिया। अब चित्रा ने चींची करते हुए विजय सिंह के मस्तक पर चोंच का प्रहार किया तो आंखें मलता हुआ विजय सिंह उठ बैठा और चिड़िया से बोला, क्या बात है चित्रा, क्यों शोर मचा रही हो? गजब हो गया राजा साहब। इसके कान के पास मुंह ले जाकर कहा, क्या हुआ? आश्चर्यचकित विजय सिंह ने पूछा। गुरु चोटीनाथ की दी हुई अनमोल भेंट आपका रक्षा कवच चुरा लिया गया है, धीरे से चिड़िया ने कहा। यह सुनते ही विजय सिंह के पैरों तले से जमीन खिसक गई, किंतु अब पछताए होत क्या। पर रुआसा होकर चिड़िया से बोला, चित्रा, मुझे इस कैद खाने से निकालो। शत्रु के घर में रहकर मैंने असावधानी बरती, यह मेरी भूल थी। यह सुनकर चिड़िया ने चींची चींची की। जिस कमरे में विजय सिंह सोया हुआ था वह कमरा नीचे की ओर धरती में धंसने लगा। आश्चर्यचकित होकर विजय सिंह ने चिड़िया से पूछा, चित्रा, यह कमरा कहाँ जा रहा है? अपनी आंखें मूंद लीजिए, अभी बताती हूँ, चित्रा ने उत्तर दिया। राजा ने आंखें मूंद ली। अब वह भयानक जंगल में खड़ा था। उसने पुनः चिड़िया से प्रश्न किया, चित्रा, हम कहाँ पहुंच गए हैं? धुमा राक्षस ने सिद्ध कवच को अपने एक सेवक के हाथों इसी भयानक जंगल में स्थित भूधर पर्वत पर भेज दिया है। तुम अपना सिद्ध कवच प्राप्त करने का प्रयत्न करो, चित्रा बोली। भूधर पर्वत कहाँ है? राजा विजय सिंह ने प्रश्न किया। राजा के इस प्रश्न के साथ ही वही देवदूत पुनः प्रकट हो गया जिसने उसे मायावी नदी के बहाव से बचाया था। उसने विजय सिंह को अपने कंधे पर सवार किया और उड़ने लगा।
कुछ ही पलों बाद वह भूधर पर्वत पर स्थित राक्षस के महल के सामने जा खड़ा हुआ। महल का द्वार बंद था। विजय सिंह ने चित्रा से एक गदा की याचना की। गदा प्राप्त होने पर उसने महल के फाटक पर गदा का प्रहार किया। गदा में से आग की भयंकर लपटें निकली और किमाड़े चटक चटक कर जलने लगी। आग आग! शोर मचाते हुए दो के सेवक आए। अपने सेवकों के शोर को सुनकर दूदू महल के द्वार पर भागा आया। द्वार पर विजय सिंह को खड़ा देखकर वह सकते में आ गया। वह अपने बाएं हाथ से अपना मस्तक पकड़कर सोचने लगा, यह कमबख्त धूमा की भयंकर जेल से छूट कैसे आया? तभी विजय सिंह बोला, चोर कहीं के, सावधान हो जा, तेरा काल आ गया है। यह कहकर उसने गदा को घुमाना शुरू कर दिया। विवश होकर दो दो राक्षस ने भी अपनी जादुई गदा संभाली और दोनों में भयंकर गदा युद्ध होने लगा। दोनों गदाएं जब आपस में टकराती तो भयंकर ध्वनि के साथ आग की लपटें निकलती। सारा वातावरण झंकृत हो उठा। गदा युद्ध में जितना विजय सिंह प्रवीण था, उससे अधिक प्रवीण था दूदू राक्षस। अतः दोनों में से कोई हार नहीं मान रहा था। तभी विजय सिंह बोला, चित्रा, इसके महल में से रक्षा कवच ढूंढ कर लाओ। कुछ ही क्षणों बाद उसके शरीर पर रक्षा कवच आ गया। अब वह निश्चिंत होकर धुआंधार युद्ध करने लगा। उधर विजय सिंह के शरीर पर रक्षा कवच देखकर दूदू का उत्साह ठंडा पड़ गया। फलतः विजय सिंह की गदा की एक चोट से वह आहत होकर गिर पड़ा। चोट मर्मांतक लगी थी, अतः लंबी सांस खींचकर कराहता हुआ बोला, विजय सिंह, मैं तो जा रहा हूं, किंतु तू मेरे मित्र धूमा को सात जन्म में भी नहीं मार सकता। रक्षा कवच के रहते हुए मैं अजय हूं। एक धूमा तो क्या, मैं सैकड़ों धूमाओं के लिए काफी हूं। अपनी छाती ठोक कर विजय सिंह ने कहा। विजय सिंह की बात सुनकर मृत्यु के समीप पहुंचे दूदू को भी हंसी आ गई। वह बोला, धूमा के पास विचित्र शक्तियां हैं, उसे लाख बार सैकड़ों टुकड़े कर दीजिए, उसके अंग पुनः जुड़ जाते हैं। उसे लाख मार दीजिए, मर मर कर वह फिर से प्राणवान हो उठता है। इसका क्या रहस्य है? तब तक दूदू राक्षस का अंत समय अत्यंत समीप आ पहुंचा था। वह अटकते हुए बोला, क्योंकि उसके प्राण मंगल पर्वत पर स्थित बैताल कुटी में रहने वाली नीली बिल्ली में है। प्रथम तो मंगल पर्वत ही पहुंच पाना हंसी खेल नहीं। यदि कोई मंगल पर्वत पर पहुंच भी जाता है तो उसे बैताल कुटी नहीं मिलती। बैताल कुटी भी अगर कोई ढूंढ ले तो उस कुटी की भूल भुलैया उसके प्राणों की ग्राहक बन जाती है। आज तक नीले बिल्ली को सिवाय धूमा के कोई नहीं देख पाया। यों मेरा मित्र अजय है, अमर है। इतना बताते ही दूदू के प्राण पखेरु उड़ गए। उसका निष्प्राण शरीर एक और लुढ़क गया। विजय सिंह चित्रा से कुछ कहता इससे पूर्व भी वहां मुकुंदा प्रकट हो गया और बोला, प्रिय विजय सिंह, मैं तुम पर बहुत ही प्रसन्न हूं। यह स्थान कभी मेरा राज्य था। मुझे दुष्ट दूदू ने मारकर भगा दिया था। यहां से भागकर मैं महाराज भोपत राय की नौकरी करने लगा। मैंने महाराज भोपत राय से भी कभी यह भेद नहीं खोला था। पहले अनंग पर्वत पर विजय प्राप्त करके महाराज भोपत राय को प्रतिष्ठित करना हमारा लक्ष्य था, किंतु यह विजय श्री तो बीच में ही अनायास ही मिल गई। इतना कहकर मुकुंदा एक क्षण को रुका तो विजय सिंह बोला, अब मेरे लिए क्या आज्ञा है? इस दुष्ट ने तुम्हें धूमा की मृत्यु का रहस्य तो बता ही दिया है। शीघ्रता करो, नीले बिल्ली को मारकर महाराज भोपत राय के सपने साकार करो। मुकुंदा ने राजा विजय सिंह से कहा। विजय सिंह ने चित्रा की सहायता से देवदूत को बुलाया। देवदूत ने उसे आनन फानन में मंगल पर्वत की बैताल कुटी के द्वार पर पहुंचा दिया। वहां पहुंचकर देवदूत बोला, इस कुटी के इंद्रजालिक गुफाओं के विषय में मैं कुछ नहीं जानता, अतः मैं आपको बिल्ली के पास नहीं पहुंचा सकता। इतना कहकर वह अदृश्य हो गया। अब विजय सिंह ने चित्रा से कहा, चित्रा, मुझे नीले बिल्ली के पास पहुंचाओ। चित्रा चींची करती हुई बैताल कुटी में घुस गई। विजय सिंह उसके पीछे पीछे चलने लगा, इधर से उधर और उधर से इधर। इस प्रकार वे बहुत देर तक भटकते रहे। तब कहीं जाकर उन्हें नीले बिल्ली के दर्शन हुए। नीली बिल्ली एक काली आब सोन की कुर्सी पर बैठी हुई चांदी की कटोरी में मलाई चाट रही थी। उसके नेत्र अंधेरे में भी अंगारे की भांति चमचमा रहे थे। विजय सिंह ने चित्रा को एक काला कुत्ता लाने के लिए कहा। तुरंत ही एक बड़ा ही हष्ट-पुष्ट कुत्ता प्रकट हो गया और विजय सिंह का संकेत पाकर उसने बिल्ली की गर्दन अपने नुकीले दांतों से कसकर पकड़ ली। विजय सिंह ने चित्रा की सहायता से देवदूत को प्रकट किया।
राजा की आज्ञा पाकर देवदूत ने राजा विजय सिंह तथा कुत्ते और बिल्ली को अपने कंधे पर लादा और धूमा राक्षस के पास ले चला। जब वे धूमा के पास पहुंचे तो धूमा गर्दन की पीड़ा से छटपटा रहा था, क्योंकि कुत्ते द्वारा बिल्ली की गर्दन नापने से धूमा की गर्दन पर भी चोट आ गई थी। विजय सिंह ने धूमा को संबोधित करते हुए कहा, ले दुष्ट, अपनी आंखों के सामने अपनी दुर्दशा देख। यह कहकर उसने कुत्ते को संकेत कर दिया। कुत्ते ने तुरंत बिल्ली को फाड़ डाला। बिल्ली का प्राणांत होते ही धूमा राक्षस के प्राण पखेरु भी उड़ गए। धूमा राक्षस के मरते ही वहां लंगड़ा राक्षस प्रकट हो गया और विजय सिंह को प्यार पूर्वक गले से लगाता हुआ बोला, बेटे विजय सिंह, मैंने तुझे केवल अनंग पर्वत को पापी धूमा से मुक्त कराने का आदेश दिया था, किंतु तूने अपने साहस और चतुराई से मेरे मित्र मुकुंदा का राज भी जीतकर उसे वापस कर दिया। तो उससे मैं बहुत प्रसन्न हूं और तेरी सहायता के लिए सदैव तैयार रहूंगा। वे परस्पर ये बातें कर ही रहे थे कि तभी मुकुंदा भी आ पहुंचा। उसने विजय सिंह को मलय सिंह की संधि का समाचार भी सुना दिया। दूसरे दिन सभी लोग विजय सिंह को लेकर उसकी राजधानी पहुंचे और दोनों भाइयों का मेल मिलाप करा दिया। मित्रों, कथा आपको कैसी लगी? इस कथा से क्या सार निकला, आप कमेंट करके जरूर बताइएगा।
दोस्तों, आपको यह कथा कैसी लगी, अपने विचार और सुझाव कमेंट में जरूर दें। हमारी कथाओं को लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें, हमारी कथाओं को शेयर जरूर करें जिससे लोगों को अच्छा ज्ञान प्राप्त हो। जय श्री राम भक्तों।